नमस्कार साथियों, आज NIOS में आपका स्वागत है। NIOS studio से आज हम आपको NIOS के सेकेंडरी और सीनियर Secondary Courses में रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया के बारे में जानकारी देंगे। NIOS में रजिस्ट्रेशन पाने के लिए सेकेंडरी और सीनियर Secondary Courses के लिए जो वेबसाइट या पोर्टल बनाया गया है, पोर्टल तैयार किया गया है, उसका नाम है S D M I S dot N I O S dot A C dot in. ध्यान रहे कि आप इसी वेबसाइट पर जाकर ही NIOS के सेकेंडरी और सीनियर Secondary Courses में रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करें। मार्केट में बहुत सारी वेबसाइट्स आपको लुभाएंगी और आपसे इंफॉर्मेशन लेंगी कि आप उनकी वेबसाइट्स पर जाकर NIOS से रिलेटेड कोर्सेज में रजिस्ट्रेशन करें, लेकिन आप सतर्क रहें। NIOS की ऑफिशियल वेबसाइट N I O S dot A C dot in है और सेकेंडरी सीनियर Secondary Courses में एडमिशन लेने के लिए NIOS की website S D M I S dot N I O S dot A C dot in पर जाकर ही रजिस्ट्रेशन करें। NIOS के कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए जो एलिजिबिलिटी और जब आप उसमें रजिस्ट्रेशन कर देंगे तो वो एडमिशन की वैलिडिटी कितनी होगी उसके बारे में अब हम आपको जानकारी देंगे। NIOS में सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी इन कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए अपर एज लिमिट नहीं है, परंतु सेकेंडरी यानी कि दसवीं कक्षा में NIOS में रजिस्ट्रेशन करने के लिए मिनिमम आयु, मिनिमम एज चौदह साल होनी चाहिए। कोई भी विद्यार्थी जो NIOS से दसवीं करने के इच्छुक हैं, अगर वो चौदह साल या उससे बड़े हैं तो NIOS में दसवीं में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ये एज क्राइटेरिया है। दसवीं के लिए चौदह साल और बारहवीं सीनियर सेकेंडरी में रजिस्ट्रेशन के लिए मिनिमम एज कम से कम आयु पंद्रह साल होनी चाहिए और अपर एज लिमिट का कोई क्राइटेरिया नहीं है। आप अगर पचास साल, साठ साल, सत्तर साल के भी हैं तब भी आप सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी में एडमिशन ले सकते हैं।
ये तो एज क्राइटेरिया की बात हुई। और भी कुछ एलिजिबिलिटी कंडीशंस होती हैं जिसके बेस पे आप सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी में एडमिशन लेते हैं। तो यदि हम दसवीं के बारे में पहले अगर देखें, सेकेंडरी कोर्सेज में एडमिशन्स के बारे में देखें, मिनिमम एज 14 इयर्स, आप यदि आठवीं नवीं पास हैं तब भी आप दसवीं में एडमिशन ले सकते हैं। यदि आप आठवीं नवीं फेल हैं तब भी आप दसवीं में एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन आपकी उम्र चौदह साल कंप्लीट हो जानी चाहिए रजिस्ट्रेशन से पहले। यदि आप दसवीं पास हैं फिर भी आप दसवीं में पुनः NIOS में एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन अगर आप दसवीं पहले से पास हैं और दोबारा दसवीं में रजिस्ट्रेशन करते हैं NIOS में, तो आप चार सब्जेक्ट से ज़्यादा चूज़ नहीं कर पाएंगे और आपको चार सब्जेक्ट ही चूज़ करने हैं मैक्सिमम। आप कम से कम एक सब्जेक्ट और ज़्यादा से ज़्यादा चार सब्जेक्ट चूज़ कर पाएंगे दसवीं अगर आप पास हैं तो, और दोबारा दसवीं में एडमिशन लेते हैं तो। यदि आप टेंथ फेल्ड हैं, आप किसी अन्य स्कूल एजुकेशन बोर्ड से यदि आपने दसवीं कक्षा की परीक्षाएं दी लेकिन आप वो उत्तीर्ण नहीं कर पाए, तब भी आप NIOS में टेंथ में एडमिशन ले सकते हैं और अपने सब्जेक्ट चूज़ करके दसवीं की परीक्षा दे सकते हैं। यदि आप स्कूल नहीं गए हैं कभी भी, तो एक सेल्फ सर्टिफिकेट लिखकर अपलोड कर सकते हैं और आप टेंथ में एडमिशन ले सकते हैं। इनकी क्राइटेरिया और कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको दसवीं में एडमिशन लेने के लिए कौन से डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे, इनकी जानकारी हम आपको आगे देंगे। उससे पहले हम देखते हैं सीनियर सेकेंडरी में एडमिशन लेने के लिए minimum age criteria is 15 years, मतलब आप 15 साल या उससे बड़े हों तभी आप सीनियर सेकेंडरी में एडमिशन ले सकते हैं। सीनियर सेकेंडरी में एडमिशन लेने के लिए आप दसवीं पास होना अनिवार्य है। यदि आप दसवीं पास हैं तभी आप बारहवीं में NIOS में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यदि आप बारहवीं फेल्ड हैं, अगर आप कहीं किसी दूसरे स्कूल एजुकेशन बोर्ड से बारहवीं में परीक्षा में बैठे या परीक्षा के लिए अप्लाई किया, आपने वहाँ एडमिशन लिया हुआ था, परीक्षा के लिए अप्लाई किया, लेकिन आप बारहवीं की परीक्षा उत्तीर्ण नहीं कर पाए, तब भी आप NIOS में एडमिशन ले सकते हैं। यदि आप बारहवीं पास हैं पहले से और आप किसी सेलेक्टेड सब्जेक्ट में इम्प्रूवमेंट करना चाहते हैं, तब भी आप बारहवीं में एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन इस केस में आप चार से ज़्यादा सब्जेक्ट अपनी बारहवीं में NIOS में अगर आप बारहवीं में एडमिशन लेते हैं तो चार से ज़्यादा सब्जेक्ट में आप एडमिशन नहीं ले सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। NIOS में जब भी आप एडमिशन लेते हैं तो उस सत्र से लेकर, उस वर्ष से लेकर पाँच वर्षों तक आपका एडमिशन वैलिड रहता है।
आपका जब एडमिशन NIOS में हो जाता है तो उस वर्ष से लेकर पाँच वर्षों तक आपका एडमिशन वैलिड रहता है। तो ये तो थी eligibility and validity of admissions दसवीं और बारहवीं के लिए। दसवीं और बारहवीं में रजिस्ट्रेशन पाने के लिए आपको किन ज़रूरी कागजातों की ज़रूरत पड़ेगी, कौन से सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी जिसके बिना आप एडमिशन नहीं ले पाएंगे, वो डॉक्यूमेंट्स की चर्चा अगर हम करें तो आप देखेंगे सबसे पहले लर्नर का recent coloured passport size photograph, learner का recent coloured passport size photograph और लर्नर का सिग्नेचर। जो भी विद्यार्थी, जो भी शिक्षार्थी NIOS में दसवीं या बारहवीं में एडमिशन लेना चाहते हैं, उनके डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड में सबसे पहले recent coloured passport size photograph and signature of the learner. और कोशिश करिए कि वो जो सिग्नेचर, लर्नर के सिग्नेचर होंगे वो ब्लैक इंक से सिग्नेचर किए गए हों। आपको जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं एडमिशन के टाइम पे, रजिस्ट्रेशन के टाइम पे, ऑनलाइन फॉर्म में, वो इमेज फॉर्मेट में होना चाहिए, जेपीईजी या पीएनजी फाइल होनी चाहिए और हर एक डॉक्यूमेंट का साइज़ एक एमबी से अधिक नहीं हो सकता है, एक एमबी से कम ही वो साइज़ होना चाहिए, तभी आप उस डॉक्यूमेंट को अपलोड कर पाएंगे। तो पहला डॉक्यूमेंट हमारा हुआ recent coloured passport size photograph of the learner, signature of the learner, valid identity proof. अब वैलिड आइडेंटिटी प्रूफ क्या होता है? लर्नर जो विद्यार्थी या रजिस्टर कर रहे हैं NIOS में, उनका आधार कार्ड, या अगर अभी आपका आधार नहीं बना है तो आधार की एनरोलमेंट स्लिप, पासपोर्ट की कॉपी या राशन कार्ड की कॉपी या कोई और वैलिड गवर्नमेंट आइडेंटिटी कार्ड, वो आप स्कैन करके अपने एडमिशन के टाइम पे डॉक्यूमेंट सेक्शन में उसको अपलोड कर सकते हैं। आप कैसे डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे वो भी हम आपको प्रक्रिया आगे बताएंगे। तो वैलिड आइडेंटिटी प्रूफ के बाद valid proof of date of birth, वो आपको दसवीं और बारहवीं दोनों के केस में आपको ये डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा। सेकेंडरी के केस में, मतलब अगर दसवीं में आप एडमिशन ले रहे हैं तो बर्थ सर्टिफिकेट या transfer certificate, school leaving certificate, आप जिस पहले विद्यालय में पढ़े हैं वहाँ की ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट या स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट या आपका बर्थ सर्टिफिकेट या आधार कार्ड जिसमें डेट ऑफ बर्थ पूरी फॉर्मेट में लिखी हो, D D M M Y Y Y Y format. इसका मतलब है आधार कार्ड में डेट, मंथ और ईयर पूरा लिखा होना चाहिए, तभी वो डेट ऑफ बर्थ के लिए आधार कार्ड को वैलिड माना जाएगा।
Valid proof of residence, registration के टाइम पे आपसे परमानेंट एड्रेस प्रूफ और कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस प्रूफ भी मांगा जाता है। तो एड्रेस के लिए आप अपना आधार कार्ड जिस पे कि आपका एड्रेस पूरा लिखा हो, या पानी का, बिजली का, टेलीफोन का बिल, या इलेक्शन कमीशन द्वारा जारी किया गया वोटर कार्ड, इस तरह की डिटेल्स, इस तरह के डॉक्यूमेंट्स आप स्कैन करके उनकी इमेज फाइल बना के उनको अपलोड कर सकते हैं। अगर आप किसी रेंटेड अकोमोडेशन में रहते हैं, किसी रेंट के मकान में, किराए के मकान में रहते हैं, तो आपका परमानेंट एड्रेस का प्रूफ और रेंटेड अकोमोडेशन है उसका रेंट एग्रीमेंट की कॉपी वो आपको अपलोड करनी होगी। इनके साथ साथ यदि आप दसवीं में एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो कक्षा आठ, अगर आप दसवीं के लिए अप्लाई कर रहे हैं और पहले आप कक्षा आठ या नौ पढ़ चुके हैं तो कक्षा आठ का ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट या स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट वो आपको जमा करना है। यदि आप कक्षा आठ या कोई भी स्कूल पहले नहीं पढ़े हैं तो आप एक सेल्फ सर्टिफिकेट सबमिट करेंगे जिस पे लिखा होगा कि मैं कक्षा दस की परीक्षा में अपीयर होने के लिए सक्षम हूँ, और वो आप सबमिट करेंगे। यदि आप सीनियर सेकेंडरी बारहवीं कक्षा के लिए NIOS में रजिस्टर कर रहे हैं तो आपको कक्षा दस की मार्कशीट या सर्टिफिकेट, क्लास टेंथ की मार्कशीट या क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट सबमिट करना अनिवार्य है, मैंडेटरी है। इसके अलावा self attested copy of caste certificate, यदि आप अपना फॉर्म भरते टाइम, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते टाइम यदि आप बताते हैं कि आपकी सोशल कैटेगरी एससी, एसटी या ओबीसी है तो आपको self attested copy social category certificate मतलब कास्ट सर्टिफिकेट की सेल्फ अटेस्टेड कॉपी भी आपको अपलोड करनी होगी। यदि आप बताते हैं कि आप एक एक्स सर्विसमैन हैं और NIOS में आप कक्षा 10 या कक्षा 12 में रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपको एक्स सर्विसमैन का सर्टिफिकेट भी अपलोड करना होगा। यदि आप दिव्यांगजन हैं, यदि आप चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड हैं, सी डब्ल्यू एस एन है, तो आपको गवर्नमेंट अप्रूव्ड हॉस्पिटल्स से ही प्राप्त किया हुआ डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, जिसमें कि ये मेंशन किया जाता है कि ये लर्नर में जो दिव्यांगता है वो 40% और अबव है, तो वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल से प्राप्त किया हुआ सर्टिफिकेट ही अपलोड करेंगे डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट के सेक्शन में।
उसी के साथ यदि आप देखें तो आपका जो, अगर आप ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अगर रजिस्ट्रेशन करते टाइम आप ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका प्रीवियस बोर्ड, जो पेरेंट बोर्ड जहां से आपने टेंथ या ट्वेल्थ अपीयर किया था, उस बोर्ड का मार्कशीट या सर्टिफिकेट वो आपको NIOS में सबमिट करना होगा। ये वैलिड रहता है स्ट्रीम वन टू, मतलब जो डायरेक्ट स्ट्रीम टू में लेते हैं, जो दूसरे बोर्ड से फेल होकर स्टूडेंट्स NIOS में आते हैं उनके लिए एप्लीकेबल है, या स्ट्रीम थ्री और फोर जो ऑन डिमांड के एग्जाम्स होते हैं उनके लिए ये अनिवार्य होता है। आपको बताना पड़ेगा कि आपका जो पेरेंट बोर्ड है उससे इश्यूड मार्कशीट या सर्टिफिकेट वो आपको यहाँ सबमिट करना होता है। अब अगर हम Registration Process की तरफ चलें, जिसमें हम चेक करें कि एक एक स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे कि आप कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, कौन सी वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे फीस पे करेंगे, तो उन चीज़ों पे अगर हम चर्चा करें तो आप देखिए रजिस्ट्रेशन करने के चार माध्यम हैं। NIOS में टेंथ या ट्वेल्थ या वोकेशनल कोर्सेज या ओबीई कोर्सेज में रजिस्ट्रेशन लेने के लिए आपके पास चार ऑप्शंस अवेलेबल हैं। पहला ऑप्शन है सेल्फ रजिस्ट्रेशन। सेल्फ रजिस्ट्रेशन का मतलब है लर्नर, छात्र छात्राएं स्वयं इस पोर्टल पर जाकर S D M I S dot N I O S dot A C dot in इस पोर्टल पर जाकर स्वयं ही रजिस्ट्रेशन करें, स्वयं ही अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करें, स्वयं ही अपने सब्जेक्ट चूज करें, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें, फीस पे करें और रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करें। सेल्फ रजिस्ट्रेशन के माध्यम से अगर आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आप कॉन्फिडेंट रहेंगे कि आपने कोई गलती नहीं की है। यदि आप साइबर कैफे से मदद लेते हैं या किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट की मदद लेते हैं तो बहुत सतर्क रहिए, क्योंकि साइबर कैफे या कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट या इस तरह के कोई भी थर्ड पार्टी जो कि NIOS से रिलेटेड नहीं है, यदि आप उनको अपनी इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं तो वो आपकी इंफॉर्मेशन, आपके डॉक्यूमेंट्स, उन सबको मिसयूज़ कर सकते हैं और आपको गुमराह करके आपका रजिस्ट्रेशन में गड़बड़ कर सकते हैं, जिससे कि आपका वर्ष, आपका एकेडमिक ईयर ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो सेल्फ रजिस्ट्रेशन कीजिए और सेल्फ रजिस्ट्रेशन के लिए S D M I S dot N I O S dot A C dot in इसी पोर्टल पर जाकर ही टेंथ, ट्वेल्थ या ओ बी ई की कोर्सेज के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं आप। दूसरा माध्यम NIOS में रजिस्ट्रेशन करने के लिए, यदि आप सेल्फ रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं, यदि आप खुद से रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे हैं या आपके पास सुविधाएँ नहीं है जिससे कि आप कंप्यूटर या इंटरनेट के थ्रू आपके पास फैसिलिटी नहीं है, तो आप NIOS के ऑथराइज्ड एफिलिएटेड स्टडी सेंटर्स पे जाकर भी उनसे मदद ले सकते हैं। हमारे जो registered affiliated accredited study centres हैं, वो स्टडी सेंटर्स आपको मदद करेंगे NIOS में आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए। तो जो हमारे नियरेस्ट स्टडी सेंटर होंगे, आप उनकी जानकारी S D M I S dot N I O S dot A C dot in के पोर्टल पे जाकर स्टडी सेंटर सेक्शन से भी उनकी लिस्ट आप देख सकते हैं। आप वहाँ पर उस पोर्टल पे S D M I S dot N I S dot A C dot in portal पे जाकर स्टडी सेंटर सेक्शन में जाकर अपना स्टेट, अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ कीजिए। आपको लिस्ट ऑफ स्टडी सेंटर्स मिलेगी with address, with their mobile number. आप उनसे बात करके आप उस स्टडी सेंटर के थ्रू भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। थर्ड माध्यम, तीसरा माध्यम, थर्ड ऑप्शन जिसके थ्रू आप NIOS में टेंथ और ट्वेल्थ या वोकेशनल कोर्सेज या ओबी के कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए सहायता ले सकते हैं, हेल्प ले सकते हैं, वो है हमारे रीजनल सेंटर्स। NIOS के 23 रीजनल सेंटर्स हैं जो कि डेडिकेटेडली लर्नर्स की सपोर्ट के लिए स्थापित किए गए हैं और अधिकतर राज्यों में आप इन रीजनल सेंटर्स पर जाकर आप एडमिशन के लिए या अपनी एडमिशन संबंधित प्रक्रिया के लिए जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए भी आप S D M I S dot N I O S dot A C dot in portal पर जाकर आप वहां से रीजनल सेंटर्स की लिस्ट देख सकते हैं और रीजनल सेंटर से कांटेक्ट करके आप एडमिशन के लिए मदद पा सकते हैं। Self registration, registration through study centres, registration through regional centres. इनके अलावा कॉमन सर्विस सेंटर्स जो सी एस सी के नाम से प्रचलित हैं, कॉमन सर्विस सेंटर्स पर भी जाकर आप NIOS में रजिस्ट्रेशन पाने के लिए मदद ले सकते हैं। सी एस सी के सेंटर्स गवर्नमेंट के ऑथराइज्ड सेंटर्स होते हैं, NIOS के भी वो ऑथराइज्ड सेंटर्स हैं। आपको एडमिशन में हेल्प करने के लिए, आपकी एग्ज़ाम फीस भरने के लिए, उन चीज़ों में आप C S C common service centres की मदद ले सकते हैं। सी एस सी सेंटर्स की जानकारी पाने के लिए, आपके नियरेस्ट सी एस सी सेंटर की जानकारी देखने के लिए आप उनकी website C S C locator dot com पर जाकर भी उनकी डिटेल्स प्राप्त कर सकते हैं और सी एस सी सेंटर पर जाकर आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। NIOS में एडमिशन्स 100% ऑनलाइन है।
और ये जो पोर्टल है, पोर्टल का नाम है S D M I S dot N I O S dot A C dot in. अब अगर हम इसकी प्रक्रिया देखें स्टेप बाय स्टेप कि आपको किस कॉलम में क्या इंफॉर्मेशन भरनी है उसकी जानकारी हम देखें, तो एडमिशन के लिए आप एडमिशन मेन्यू में जाएंगे और एडमिशन मेन्यू में जाने के बाद आप सबसे पहले प्रॉस्पेक्टस चेक करेंगे, जो करंट लेटेस्ट प्रॉस्पेक्टस होगा उसको पढ़ेंगे, अपनी कम जानकारी पूरी उसमें से लेंगे, कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप कौन से कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, उसकी एज क्राइटेरिया क्या है, उसके डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड क्या क्या है, इनके एग्जाम्स कब होंगे, उस तरह की जानकारी आपको पूरे प्रॉस्पेक्टस में मिलेगी। उसके बाद आप उसी एडमिशन मेन्यू में यदि आप दसवीं या बारहवीं में एडमिशन ले रहे हैं तो आप जब एकेडमिक ऑप्शंस में जाएंगे, एडमिशन मेन्यू में एकेडमिक ऑप्शन पे जाएंगे, तो करंट सेशन जो भी चल रहा है उसको हम स्ट्रीम वन ब्लॉक टू बोलते हैं, जो कि जिनका पहला पब्लिक एग्जाम अक्टूबर 23 में होगा, तो इसीलिए स्ट्रीम वन अक्टूबर 23 सेशन आप चूज करेंगे। और ये सेशन अभी 15 मार्च तक चल रहा है। 16 मार्च से नया सेशन शुरू होगा, जिसमें यदि आप एडमिशन लेंगे तो आपका पहला एग्ज़ाम अप्रैल 2024 में होगा। तो आप स्ट्रीम वन अक्टूबर 23 अभी आप चूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद आप देखेंगे तो आपके सामने जो स्क्रीन आएगी पोर्टल पर, उस पोर्टल पे आपको चूज़ करना है अपना स्टेट कि आप कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं। उसके बाद आइडेंटिटी टाइप, आइडेंटिटी टाइप में हमारे पास ऑप्शंस हैं जैसे आधार, आधार का enrolment number, other government valid identity proof या पासपोर्ट। अगर आप आधार चूज करते हैं तो नेक्स्ट कॉलम जहाँ पे आइडेंटिटी नंबर लिखा है, यहाँ पे देखेंगे आपको अपना आधार नंबर लिखना है। आधार नंबर यदि आप गलत लिखेंगे तो सिस्टम आपके आधार की वैलिडिटी चेक करेगा, यदि आप गलत लिखेंगे तो एरर आएगी। और आप आधार करेक्ट लिखने के बाद जब नेक्स्ट कॉलम में देखेंगे तो वहाँ पे कोर्स सेलेक्ट करने का ऑप्शन है। यहाँ पे आप चूज करेंगे कि आप सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी कौन से कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं। यदि हमने सीनियर सेकेंडरी चूज किया तो उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अगर आपका आधार वैलिड था, बाकी डिटेल्स करेक्ट है, तो जो नेक्स्ट स्क्रीन आएगी वहाँ पे आपको बेसिक डिटेल्स, बेसिक डिटेल्स का मतलब है name, father name, mother name, date of birth, gender, Aadhaar number, mobile number and email address. ये इंफॉर्मेशन आपको अपनी करेक्ट करेक्ट इंफॉर्मेशन यहाँ पे भरनी है। जो लर्नर, जो छात्र छात्राएं, जो विद्यार्थी NIOS में सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी कोर्स में एडमिशन ले रहे हैं, उनको ये बेसिक इंफॉर्मेशन पहले फिल करनी है, जहाँ पर आप अपना कंप्लीट नेम, पूरा नाम कैपिटल लेटर्स में लिखेंगे। आप उसके साथ श्री, श्रीमान, श्रीमती इस तरह के वर्ड्स जो प्रीफिक्स नहीं करेंगे। अगर आपका नाम नवीन भाटिया है तो आप नवीन भाटिया लिखेंगे। फादर नेम में भी श्री नहीं लगाएंगे, मदर नेम में श्रीमती या मिस इस तरह की चीज़ें नहीं लगाएंगे। तो name, father name, mother name और एब्रीविएटेड नेम नहीं लिखेंगे। अगर फादर का नाम मोहन लाल भाटिया है तो मोहन लाल भाटिया पूरा लिखेंगे, एम एल भाटिया नहीं लिखेंगे। ये ध्यान रखिएगा कि यदि आप बारहवीं में अप्लाई कर रहे हैं, यदि आप ट्वेल्थ क्लास के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये इंफॉर्मेशन, बेसिक डिटेल्स मैच करनी चाहिए आपकी टेंथ की जो मार्कशीट है, उस मार्कशीट पे जो आपका name, father name, mother name लिखा है उससे मैच करनी चाहिए। Name, father name, mother name, date of birth match करनी चाहिए टेंथ के सर्टिफिकेट से। यदि आप टेंथ में अप्लाई कर रहे हैं, टेंथ में NIOS में अप्लाई कर रहे हैं, तो जो आपका स्कूल का टीसी मिला है आपको, स्कूल से टीसी मिला है ट्रांसफर सर्टिफिकेट, या स्कूल का स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट मिला है, उस स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट या ट्रांसफर सर्टिफिकेट पर जो name, father name, mother name and date of birth लिखा है, वही इन्फर यहाँ पे मैच करनी, इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मैच करनी चाहिए, नहीं तो आपका एडमिशन आगे कंटिन्यू करने में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। अब name, father name, mother name, date of birth, gender और आधार नंबर डालने के बाद आपको मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस रजिस्टर करना है। आप अपना या अपने पेरेंट्स का ही मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस रजिस्टर करें। यदि आपके पास अपना मोबाइल नंबर है तो आप उस वो मोबाइल नंबर डालिए, valid mobile number, active mobile number होना चाहिए। ईमेल एड्रेस जो आप यूज़ करते हैं वो यहाँ पे रखिएगा, क्योंकि ये मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस रजिस्टर हो जाएगा NIOS के एडमिशन्स के साथ, और जब आप इसको ओटीपी से ऑथेंटिकेट करेंगे और ये वैलिडेट हो जाएगा तो इसी मोबाइल नंबर और इसी ईमेल एड्रेस पे आपकी एडमिशन की आगे की जानकारी सिस्टम आपको प्रोवाइड करेगा। हर एक सिस्टम के थ्रू जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं और जो मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस आप सबमिट करते हैं वो रजिस्टर हो जाता है, तो उस यूज़र की डिटेल जब आप रजिस्टर करेंगे और ओटीपी से ऑथेंटिकेट करेंगे तो आपका एक पर्सनलाइज्ड डैशबोर्ड NIOS में क्रिएट हो जाता है। हर छात्र छात्रा का एक पर्सनलाइज्ड डैशबोर्ड क्रिएट होता है और वो डैशबोर्ड में लॉगिन करने के लिए, मतलब पोर्टल पे लॉगिन करने के लिए जो ईमेल एड्रेस यहाँ पर आप सबमिट करेंगे उसी ईमेल एड्रेस पर आपका यूज़र नेम और पासवर्ड जाएगा, जो कि लाइफ टाइम के लिए सेम रहता है। आप उसको चाहें तो पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, लेकिन ईमेल एड्रेस जो आप यहाँ रजिस्टर करेंगे उसको चेंज नहीं कर सकते हैं। तो ये basic details, name, father name, mother name, date of birth, gender, Aadhaar number, mobile number and email address, ये बहुत ध्यान से आपको यहाँ पर फिल करना है। यदि इसमें कोई गलती होती है तो रजिस्ट्रेशन आपका सक्सेसफुल नहीं होगा और रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपका एडमिशन कंफर्म नहीं होगा। उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी, आपको इश्यूज आएंगे, हम आपको बार बार आपको कमेंट करेंगे और कमेंट करने के बाद आपको विद पेमेंट अपनी करेक्शन के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करनी पड़ेगी। अगर इस तरह से हम बेसिक डिटेल डालते हैं, अपना नेम लिखा, फादर नेम लिखा, मदर नेम लिखा, डेट ऑफ बर्थ लिखा, जेंडर लिखा और उसके बाद आपने आधार नंबर लिखा, मोबाइल नंबर लिखा, ईमेल एड्रेस लिखा। अब आप देखेंगे वहाँ पे एक बटन होता है जनरेट ओटीपी। आप ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके पास जो मोबाइल नंबर आपने लिखा था और जो ईमेल एड्रेस आपने मेंशन किया है बेसिक डिटेल्स में, उन पे ओटीपी जाएगा और आपको दोनों ओटीपी, ईमेल का ओटीपी और मोबाइल नंबर का ओटीपी, दोनों ओटीपी ऑथेंटिकेट करने हैं। टेन मिनट्स का टाइम होता है यहाँ पे। इस स्क्रीन पे आपको 10 मिनट मिलते हैं और 10 मिनट के अंदर आपको जो आपके ईमेल पे ओटीपी आया और जो आपके मोबाइल पे ओटीपी आया वो दोनों यहाँ पर दिए गए कॉलम्स में डालना है और सबमिट करना है। यदि वो ओटीपी सेम है, यदि वो ओटीपी मैच करता है, वैलिडेट हो जाता है, तो आपका बेसिक डिटेल्स, मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस ये NIOS के स्टूडेंट पोर्टल पर रजिस्टर हो जाता है। ये रजिस्ट्रेशन का फर्स्ट स्टेप है। इसके बाद ओटीपी ऑथेंटिकेट होने के बाद अपना name, father name, mother name, date of birth और आधार नंबर आप मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। तो ओटीपी ईमेल एड्रेस का और मोबाइल का ओटीपी ऑथेंटिकेट करने के बाद आप देखेंगे जैसे ही आपका ये मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस पे ओटीपी ऑथेंटिकेट होता है तो नेक्स्ट सेक्शन, बेसिक डिटेल के बाद नेक्स्ट सेक्शन एड्रेस ओपन हो जाता है। एड्रेस में दो तरह के एड्रेस हैं, permanent address and correspondence address. यदि आपका परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो आप पहले परमानेंट एड्रेस में अपने एड्रेस की डिटेल डालिए, जैसे हाउस नंबर, स्ट्रीट नंबर या स्ट्रीट नेम, लोकेलिटी, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, आपके डिस्ट्रिक्ट का, आपके एरिया का पिन कोड। यदि आपका परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो आपको एक टिक बॉक्स मिलेगा जिस पे लिखा होगा सेम एज परमानेंट एड्रेस। आप परमानेंट एड्रेस टाइप करने के बाद इस चेक बॉक्स को टिक कीजिएगा तो जो परमानेंट एड्रेस में आपने एड्रेस लिखा है वही एड्रेस कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस में ऑटोमेटिकली कॉपी हो जाएगा। यदि परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों अलग अलग हैं तो परमानेंट एड्रेस की इंफॉर्मेशन अलग दीजिए, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस की इंफॉर्मेशन अलग दीजिए। इस स्क्रीन पर यह ध्यान रखिएगा, जो एड्रेस आप कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस यहाँ पे बताएंगे आप, उसी कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस का डॉक्यूमेंट्री प्रूफ आपको डॉक्यूमेंट सेक्शन में अपलोड करना होगा।
यदि आपके डॉक्यूमेंट में जो आपने एड्रेस प्रूफ लगाया और जो एड्रेस आप यहाँ पे कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस में फिल करेंगे, अगर इन दोनों में कोई भी भिन्नता होगी, अगर कोई भी मिसमैच होगा, कोई भी वेरिएशन होगा, तो आपका एडमिशन कंफर्म नहीं होगा। ये एड्रेस हम इसलिए लेते हैं क्योंकि इसी एड्रेस पे हम आपकी पाठ्य सामग्री, study material, self learning material dispatch करते हैं। तो ये इंफॉर्मेशन आप करेक्टली फिल कीजिएगा और इसी का डॉक्यूमेंट्री प्रूफ आपको आगे आने वाले सेक्शंस में अपलोड करना होगा। नेक्स्ट सेक्शन में जब आप एड्रेस फिल कर देंगे तो उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन में आपको मीडियम ऑफ स्टडी चूज करना होगा। NIOS में सेकेंडरी और सीनियर Secondary Courses में एडमिशन लेते टाइम आप जो मीडियम ऑफ स्टडी चूज करते हैं तो सेकेंडरी लेवल पे आप हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, मराठी, तेलुगु, गुजराती, मलयालम, तमिल, उड़िया, पंजाबी, आसामी, संस्कृत, कन्नड़ा, ये मीडियम्स अवेलेबल हैं जिनमें आप पढ़ाई के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। इन मीडियम्स में पढ़ाई के लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं और इन्हीं मीडियम्स में आपको स्टडी मटेरियल भी अवेलेबल होगा जो कि आप NIOS वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर इन्हीं मीडियम्स में सिर्फ आप पढ़ाई करते हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपको एग्ज़ाम भी इसी मीडियम्स में देना है। आप NIOS में ये फ्लेक्सिबिलिटी है कि अगर आपने medium of study Hindi choose किया और एग्ज़ाम देते टाइम, एग्ज़ाम में अपीयर करते टाइम, परीक्षा में उत्तर लिखते टाइम आप गुजराती माध्यम में अगर आप लिखना चाहते हो, गुजराती मीडियम में अगर आप आंसर देना चाहते हो, तो वो फ्लेक्सिबिलिटी भी NIOS में है। सीनियर सेकेंडरी लेवल पे मीडियम ऑफ स्टडी में हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, बंगाली, गुजराती, संस्कृत तथा उड़िया मीडियम में भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो आप स्क्रीन पे देखेंगे, यहाँ पे आपको सोशल कैटेगरी, मीडियम, इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से चूज करनी है। और ये इंफॉर्मेशन भी आप बहुत ध्यान से भरिएगा क्योंकि यदि आप यहाँ पे एक्स सर्विसमैन चूज करते हैं, अगर आपने कहा कि एक्स सर्विसमैन यस, आप एक्स सर्विसमैन हैं अगर, तो आपको डॉक्यूमेंट्री प्रूफ में एक्स सर्विसमैन का सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। टाइप ऑफ डिसेबिलिटी कॉलम में यदि आप किसी तरह से दिव्यांग हैं और आपके पास डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है तो आप अपनी दिव्यांगता का प्रकार चूज करेंगे, नेशनैलिटी चूज करेंगे, उस तरह की इंफॉर्मेशन आप यहाँ से चूज करेंगे। प्रीवियस क्वालिफिकेशन अगर आप देखते हैं यहाँ पे, तो प्रीवियस क्वालिफिकेशन का यहाँ पे मतलब है यदि आप बारहवीं में अपीयर कर रहे हैं यदि आप बारहवीं के लिए रजिस्टर रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपकी प्रीवियस क्वालिफिकेशन टेंथ पास से कम नहीं होनी चाहिए। हमने आपको पहले भी ज्ञात कराया है, यदि आप ट्वेल्थ में अपीयर कर रहे हैं, ट्वेल्थ में एडमिशन ले रहे हैं, तो प्रीवियस क्वालिफिकेशन टेंथ पास से कम नहीं हो सकती है और टेंथ पास का आपको मार्कशीट और सर्टिफिकेट भी अपलोड करना पड़ेगा। तो उस तरह की इंफॉर्मेशन ध्यान दीजिएगा। उसी के बाद नेक्स्ट ऑप्शन में जो सेक्शन है वहाँ पे पार्ट एडमिशन। आप स्क्रीन पे देखेंगे अगर तो आपको पार्ट एडमिशन के बारे में जानकारी अगर अब हम देते हैं तो आप देखिए कि पार्ट एडमिशन में कौन से लर्नर्स रजिस्टर कर सकते हैं। हमने आपको एलिजिबिलिटी के टाइम पे बताया था, जहाँ पे हम एलिजिबिलिटी के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे थे, वहाँ पे हमने आपको ज्ञात कराया था कि यदि आप पहले से टेंथ पास हैं, मतलब अगर दसवीं आपने पहले से पास की हुई है और फिर से आप दसवीं में NIOS में रजिस्टर करते हैं, या आपने पहले से बारहवीं पास की हुई है और दोबारा से NIOS में दसवीं बारहवीं के लिए रजिस्टर करते हैं, या आप दसवीं और बारहवीं से भी ऊपर हायर कोर्सेज में आप किसी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से हायर कोर्सेज कर चुके हैं, तब भी आप टेंथ या ट्वेल्थ में NIOS में एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन चार सब्जेक्ट से ज़्यादा में आप एडमिशन नहीं ले पाएंगे। आप यदि बारहवीं पास हैं और बारहवीं में दोबारा रजिस्टर करते हैं तो आप चार सब्जेक्ट से ज़्यादा में एडमिशन नहीं ले पाएंगे और आपको चारों सब्जेक्ट जब आप पास कर लेंगे या जितने सब्जेक्ट आपने चूज़ किए हैं पाँच से कम, जब वो सभी सब्जेक्ट्स आप पास कर लेंगे तो आपको NIOS से सिर्फ मार्कशीट मिलेगी उन सब्जेक्ट्स की, आपको पासिंग सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा। इस बात पे ध्यान दीजिएगा। और एंट्री रिक्वायरमेंट पार्ट एडमिशन और ड्यूअल एडमिशन की सेम है जैसे कि हमने स्टार्टिंग में आपको बताया था। जब आप, ये भी अभी हमने आपको ज्ञात कराया कि जब आप क्लास ट्वेल्थ के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो previous board, previous board means twelfth से पहले प्रीवियस बोर्ड क्लास टेंथ के बोर्ड की इंफॉर्मेशन आप NIOS में सबमिट करेंगे रजिस्ट्रेशन के टाइम पे। Year of passing tenth, board from which you appeared in class tenth, वो इंफॉर्मेशन आपको सबमिट करनी पड़ेगी। आपने कौन से सन में, कौन से वर्ष में टेंथ पास करी, कौन से बोर्ड से करी और उस बोर्ड में आपका क्लास टेंथ का एनरोलमेंट नंबर क्या था। एग्जाम्पल के लिए यदि आप सीबीएसई से क्लास टेंथ किए हुए हैं और NIOS में क्लास ट्वेल्थ के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो सीबीएसई बोर्ड से आपने कौन से वर्ष में टेंथ पास करी और उस टाइम आपका क्लास टेंथ का रोल नंबर क्या था, वो आपको क्लियरली स्पेसिफाई करना है। यदि आप ये इन्फॉर्मेशन करेक्ट नहीं भरेंगे तो आपका एडमिशन कंफर्म नहीं होगा। Basic details, address, social category details, part admission details, previous board details, previous qualification details, ये सबमिट करने के बाद आप डिक्लेरेशन पे टिक करेंगे, तभी आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। डिक्लेरेशन में ये लिखा गया है कि जो इन्फॉर्मेशन आपने भरी है वो इन्फॉर्मेशन आपने करेक्ट भरी है और अगर इस इन्फॉर्मेशन में कोई गलती पाई गई तो learner will be responsible for it. आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कुछ ऑप्शनल डिटेल्स हैं जैसे disadvantage group, nationality, father's qualification, mother's qualification, family income, employment, उस तरह की इंफॉर्मेशन ये आप स्क्रीन पर देख के आप अपने एडमिशन फॉर्म में रजिस्ट्रेशन के टाइम पे टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए आप ये भरेंगे। Most important component of registration is to choose subject जो आप पढ़ना चाहते हैं और ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट। हम इन दो चीज़ों की जानकारी आपको विस्तृत रूप में अगर दें तो इस स्क्रीन पर सबसे पहले रजिस्ट्रेशन के टाइम पे आपको मिलेगा, जब चूज सब्जेक्ट वाला कॉलम आएगा, सेक्शन आएगा, अप्लाई फॉर टीओसी। क्या आप टीओसी ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं? यदि नहीं तो आपकी जो स्क्रीन पर रजिस्ट्रेशन के टाइम पे सब्जेक्ट चूज करने के लिए आएंगे उनमें आप सब्जेक्ट, जो सब्जेक्ट आप NIOS में पढ़ना चाहते हैं उन सब्जेक्ट्स की जानकारी हम आपको देते हैं। आप टेंथ या ट्वेल्थ मतलब सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी कोर्स कंप्लीट करने के लिए मिनिमम फाइव सब्जेक्ट्स आपको यहाँ से पास करने हैं और मैक्सिमम सेवन सब्जेक्ट्स आप ले सकते हैं। जब हम मिनिमम पांच सब्जेक्ट की बात करते हैं तो उन पांच सब्जेक्ट्स में से मिनिमम वन, कम से कम एक लैंग्वेज और चार एकेडमिक सब्जेक्ट्स या मिनिमम एक लैंग्वेज, तीन एकेडमिक सब्जेक्ट्स और एक वोकेशनल सब्जेक्ट, ये भी आप चूज कर सकते हैं। इंटीग्रेटेड वोकेशनल सब्जेक्ट जो कि सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी कोर्सेज के साथ इंटीग्रेट किए गए हैं वो आप चूज कर सकते हैं, लेकिन कम से कम एक लैंग्वेज होनी चाहिए।
आप अगर तीन लैंग्वेजेस चूज़ करते हैं तो आपको छः या सात सब्जेक्ट चूज़ करने पड़ेंगे जो कि आपको NIOS में पढ़ने होंगे और उनके एग्ज़ाम्स में अपीयर करके पास करने होंगे। अब ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट की अगर हम बात करें, यदि आप ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट के लिए अप्लाई करते हैं तो ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट क्या होता है इसकी जानकारी हम आपको देते हैं। यदि आप टेंथ किसी school recognised school education board से अपीयर हुए, परंतु आप वो बोर्ड में सर्टिफाई सर्टिफिकेशन मतलब पांचों सब्जेक्ट पास नहीं कर पाए और दो, तीन या एक या चार सब्जेक्ट वहाँ से पास कर पाए, तो आप उन सब्जेक्ट्स में से जो सब्जेक्ट आपने दूसरे बोर्ड में पास किए उनमें से कोई भी दो बेस्ट परफॉर्मिंग सब्जेक्ट्स आप NIOS में कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। उनके मार्क्स, थ्योरी और प्रैक्टिकल के मार्क्स NIOS में कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे। वो ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट के माध्यम से ट्रांसफ़र होते हैं, लेकिन सिर्फ उन्हीं सब्जेक्ट्स को NIOS transfer of credit में वैलिड मानता है जो सब्जेक्ट्स NIOS में भी हों और उसका कोर्स कंटेंट मैच करता हो। एग्जाम्पल के लिए, यदि आप CBSE से टेंथ पढ़े लेकिन टेंथ के एग्ज़ाम्स पास नहीं कर पाए और वहाँ से आपने चार सब्जेक्ट पास किए, एक सब्जेक्ट आप पास नहीं कर पाए और आप अनुत्तीर्ण रह गए, तो आप उन चार सब्जेक्ट्स में से दो सब्जेक्ट NIOS में कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, लेकिन वो दो सब्जेक्ट NIOS में भी होने चाहिए और उसका कोर्स कंटेंट मैच करना चाहिए। यदि आप वो दो सब्जेक्ट इधर कैरी फॉरवर्ड कर लेते हैं NIOS में, उन दो के अलावा आपको NIOS में तीन सब्जेक्ट कम से कम और पास करने हैं। कंडीशंस वही रहती हैं कि एक मिनिमम लैंग्वेज आपका पासिंग मार्कशीट में होना चाहिए, एक मिनिमम लैंग्वेज, चार एकेडमिक सब्जेक्ट। अब अगर आप दो ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट सब्जेक्ट ले लेते हैं, उसके अलावा तीन सब्जेक्ट और NIOS से पास करेंगे तो आपकी complete marksheet for that course, उस कोर्स को पास करने के लिए कंप्लीट मार्कशीट आपकी तैयार हो जाएगी। तो जब आप ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट लेना चाहते हैं अगर, तो आप अप्लाई फॉर टीओसी में येस करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई फॉर टीओसी में येस करेंगे तो आपके सामने कुछ और कॉलम्स खुल के आएंगे जिसमें आपको बताना पड़ेगा कि आप कौन से बोर्ड से पढ़े हैं, किस ईयर में आप वहाँ से पढ़े हैं और वहाँ का रोल नंबर क्या था। ये तीन इन्फॉर्मेशन देने के बाद आप स्क्रीन पे नेक्स्ट सेक्शंस में बताएंगे आपके पास दूसरे बोर्ड से आपने जो जो सब्जेक्ट्स पढ़े हैं उन सब्जेक्ट्स में आपके कितने कितने मार्क्स थे और आप कौन से सब्जेक्ट में टीओसी लेना चाहते हैं। यदि आप वहाँ चार सब्जेक्ट में पास थे तो उन चार सब्जेक्ट में से कोई भी दो सब्जेक्ट आप टीओसी के माध्यम से NIOS में कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हम आपसे साझा करना चाहेंगे, NIOS के अलावा यदि आप किसी अन्य स्कूल एजुकेशन बोर्ड जो कि रिकॉग्नाइज्ड हो उससे आप टीओसी ट्रांसफ़र यहाँ पे करते हैं तो पाँच वर्षों के अंदर अंदर आपकी वो टीओसी की ट्रांसफ़र वैलिडिटी होती है। यदि आप 2018 में किसी बोर्ड से, स्कूल एजुकेशन बोर्ड से यदि आपने टेंथ करी थी और अब आप टेंथ नहीं कर पाए थे, उस टाइम पास नहीं हो पाए थे, फेल हो गए थे, तो 2018 का लर्नर यदि आज रजिस्टर करता है NIOS में तो वो दो टीओसी के लिए एलिजिबल है। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान आपको बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपको ध्यान देना चाहिए, यदि आप टीओसी के लिए अप्लाई करते हैं NIOS में तो आपका प्रीवियस बोर्ड की ओरिजिनल मार्कशीट अपने एडमिशन फॉर्म के साथ आपको अपने कंसर्न्ड रीजनल सेंटर पे सबमिट करनी पड़ेगी। दोबारा हम इस बात को दोहराते हैं, यदि आप टीओसी के लिए अप्लाई करते हैं NIOS में ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट के लिए, तो आपकी प्रीवियस बोर्ड की ओरिजिनल मार्कशीट, ओरिजिनल मार्कशीट आपको अपने एडमिशन फॉर्म के साथ अपने रीजनल सेंटर पर सबमिट करनी होगी, तभी आपकी टीओसी एक्सेप्ट की जाएगी, अन्यथा आपकी टीओसी एक्सेप्ट नहीं की जाएगी और आपको तीन सब्जेक्ट जो यहाँ पे चूज़ किए हैं उसके अलावा दो सब्जेक्ट और पास करने पड़ेंगे ताकि आप पांच सब्जेक्ट पास करके NIOS से सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी कोर्स अपना कंप्लीट कर सकें। सब्जेक्ट सिलेक्शन के बाद और transfer of credit option selection के बाद आपको चूज़ करने हैं स्टडी सेंटर, जहां पर आप अपना course related doubts, subject related doubts, chapter related doubts के बारे में डाउट क्लियरिंग सेशन अटेंड कर सकते हैं, या आपके जो प्रैक्टिकल एग्जाम्स होंगे वो प्रैक्टिकल एग्जाम्स भी आपके स्टडी सेंटर से लिंक्ड होते हैं। आपकी पीसीपी पर्सनल कॉन्टैक्ट प्रोग्राम्स जो डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं वो भी आपको स्टडी सेंटर के थ्रू ही करने होते हैं। तो आपको स्टडी सेंटर्स की लिस्ट हमारे NIOS के portal S D M I S dot N I S dot A C dot in पर जाकर मिलेगी। आप रजिस्ट्रेशन शुरू करने से पहले ये लिस्ट देख लीजिए, आपका अपना एरिया के पास स्टेट डिस्ट्रिक्ट चूज़ करके कि आपका कौन सा नियरेस्ट स्टडी सेंटर होगा। आप तीन प्रेफरेंस चूज़ करके रखिए। फर्स्ट प्रेफरेंस जो सबसे ज़्यादा आपके नज़दीक हो, सेकंड प्रेफरेंस, थर्ड प्रेफरेंस, ये तीन प्रेफरेंस आपको बतानी होंगी, तभी आप रजिस्ट्रेशन में आगे मूव कर पाएंगे। स्टडी सेंटर्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है NIOS में, आपका रजिस्ट्रेशन, आपकी पढ़ाई और आपके प्रैक्टिकल से रिलेटेड।
स्टडी सेंटर ही एकमात्र जरिया है जहाँ पर जाकर आप अपने प्रैक्टिकल्स में अपीयर होंगे। आपके फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स स्टडी सेंटर्स या पीसीपी सेंटर्स पे किए जाते हैं। जब आप NIOS में रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, रजिस्ट्रेशन करने के बाद जब आपका एडमिशन कंफर्म होगा तो आपको, आपने जो तीन प्रेफरेंस चूज करी होंगी स्टडी सेंटर्स की, उनमें से पॉसिबली फर्स्ट प्रेफरेंस आपको मिलेगी। यदि फर्स्ट प्रेफरेंस अवेलेबल नहीं है और फिल हो गई है उसमें सीट्स, तो आपको सेकंड प्रेफरेंस मिलेगी। सेकंड प्रेफरेंस की भी सीट अगर फिल हो गई है तो थर्ड प्रेफरेंस मिलेगी। स्टडी सेंटर्स पे जाने के बाद आप 36 पीसीपी सेशंस मिलते हैं, 36 पीसीपी सेशंस मिलते हैं, जिसमें first session is induction session, जहां पर आपको NIOS के बारे में, NIOS के कोर्सेज के बारे में या NIOS की और गतिविधियों के बारे में, NIOS में certification, examination, on demand examination, practical examination, इन सब की जानकारी दी जाएगी इंडक्शन सेशन में। उसके बाद 30 PCP sessions, doubt clearing sessions आप स्टडी सेंटर पे जाकर कर सकते हैं। पांच PCP sessions which are part of practical exams, Jin subject में आपके पास प्रैक्टिकल कंपोनेंट भी है, वो प्रैक्टिकल कंपोनेंट का दो पार्ट्स होते हैं, formative assessment and summative assessment. तो फॉर्मेटिव असेसमेंट आप स्टडी सेंटर पे जाएंगे, वो जो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है उसके पांच कंपोनेंट आपको फॉर्मेटिव असेसमेंट के लिए स्टडी सेंटर पे जाना मैंडेटरी है प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स के लिए। उसके बाद जो बाकी पांच सेशंस, ये जो पांच पीसीपी सेशंस हैं, उसका जो 50% कंपोनेंट है समेटिव असेसमेंट, वो आप प्रैक्टिकल एग्जाम्स के दौरान अपने स्टडी सेंटर या प्रैक्टिकल सेंटर पे जब आप जाएंगे, प्रैक्टिकल एग्जाम में अपीयर होंगे, तो आपको समेटिव असेसमेंट के मार्क्स मिलेंगे। तो स्टेट चूज आपने स्टार्टिंग में किया था, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करते टाइम आपने चूज किया था, उसी स्टेट के सभी डिस्ट्रिक्ट्स आपके सामने स्क्रीन पे होंगे। आप अपना डिस्ट्रिक्ट चूज कीजिए जिस डिस्ट्रिक्ट के आप स्टडी सेंटर्स में अपना एडमिशन लेना चाहते हैं। स्टडी सेंटर्स की लिस्ट चूज किए हुए स्टेट और डिस्ट्रिक्ट के बेस पर सामने आएगी। यहाँ पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, ये जो स्टडी सेंटर्स की लिस्ट आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले होगी एडमिशन के टाइम पे, ये डिपेंडेंट होती है स्टेट पे, डिस्ट्रिक्ट पे, आपने जो मीडियम ऑफ स्टडी लिया है उसके ऊपर, और आपने जो कोर्स चूज किया है उसके बेस पे लिस्ट जनरेट होती है।
यदि आपने सीनियर सेकेंडरी कोर्स में रजिस्टर किया है और नॉर्थ वेस्ट दिल्ली, एग्जाम्पल के लिए अगर आपने नॉर्थ वेस्ट दिल्ली चूज़ किया और आपने स्टडी मीडियम इंग्लिश चूज़ किया है, तो आपको जो स्टडी सेंटर्स की लिस्ट मिलेगी नॉर्थ वेस्ट दिल्ली के उन्हीं स्टडी सेंटर्स की लिस्ट मिलेगी जहां पर सीनियर सेकेंडरी का कोर्स अवेलेबल हो, इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल हो और जिनके पास साइंस सब्जेक्ट हो। यदि आपने साइंस के सब्जेक्ट चूज़ किए हैं। यदि आपने साइंस सब्जेक्ट चूज़ नहीं किए हैं, ट्वेल्थ में एडमिशन के लिए रजिस्टर किया है और नॉर्थ वेस्ट दिल्ली चूज़ किया और मीडियम हिंदी चूज़ किया है, तो आपको वो सभी सेंटर्स की लिस्ट मिलेगी नॉर्थ वेस्ट दिल्ली की जिनके पास सीनियर सेकेंडरी हो, हिंदी मीडियम हो और साइंस ना भी हो, तब भी आपको वो लिस्ट मिलेगी। तो इस तरह की कंडीशंस हैं जिसके बेस पर स्टडी सेंटर्स की लिस्ट डिस्प्ले होती है। उसमें से आप कोई भी तीन बेस्ट नियरेस्ट जो स्टडी सेंटर्स हों आपके पास, उसको आप चूज करेंगे। Preference one, preference two, preference three आप चूज करेंगे, फिर आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इतना प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आप जो भी इंफॉर्मेशन आपने फिल की है अभी तक, बेसिक डिटेल्स में, प्रीवियस क्वालिफिकेशन के बारे में, सोशल कैटेगरी के बारे में, डिसेबिलिटी के बारे में, बोर्ड की डिटेल के बारे में, उनका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट और एड्रेस प्रूफ के बारे में, उनका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे इस सेक्शन में। हर एक इमेज जो भी आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट स्कैन करके आप अपलोड करेंगे, इमेज फाइल होगी और किसी भी डॉक्यूमेंट का साइज वन एम बी, एक एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो आप सबसे पहले recent coloured passport size photograph upload करेंगे, सिग्नेचर अपलोड करेंगे, आधार या एड्रेस प्रूफ अपलोड करेंगे, आइडेंटिटी टाइप जो आपने चूज किया, यदि आपने आधार चूज किया तो आधार की कॉपी अपलोड करेंगे, फ्रंट एंड बैक बोथ। अपने कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस का डॉक्यूमेंट्री प्रूफ अपलोड करेंगे। अगर डिसेबिलिटी में आपने येस किया है तो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। अगर आपने एक्स सर्विसमैन के कॉलम में येस किया है, यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं तो एक्स सर्विसमैन का सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। आपकी टेंथ की पासिंग मार्कशीट, यदि आप ट्वेल्थ में एडमिशन ले रहे हैं तो टेंथ की पासिंग मार्कशीट, यदि आप टेंथ में ही दोबारा एडमिशन ले रहे हैं और आप टेंथ में फेल हो चुके हैं तो टेंथ की फेल्ड मार्कशीट अपलोड करेंगे। यदि आपने टीओसी के लिए अप्लाई किया है तो जिस क्लास में आप एडमिशन ले रहे हैं, जिस लेवल पे आप एडमिशन ले रहे हैं टेंथ, तो टेंथ की फेल्ड मार्कशीट। यदि आप ट्वेल्थ में अपीयर करे थे और ट्वेल्थ पास नहीं कर पाए और यहाँ पर ट्वेल्थ में एडमिशन ले रहे हैं और टीओसी चूज कर रहे हैं तो ट्वेल्थ की फेल्ड मार्कशीट। उस तरह की पूरे डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करेंगे। Clear scanned image are to be uploaded and every document should be less than one M B each, तभी आप ये डॉक्यूमेंट अपलोड कर पाएंगे। और अपलोड करने के बाद आप, आपको प्रीव्यू भी स्क्रीन पर ही दिखेगा जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है, और उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन में जो जो इन्फॉर्मेशन आपने भरी है वो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको रिव्यू फॉर्म में दिखाई देगी। आप इन्फॉर्मेशन वापस चेक कीजिए, आपने जो नाम टाइप किया, father name, mother name, date of birth, gender, address, social category, previous qualification, इस तरह की पूरी इंफॉर्मेशन जो आपने फिल करी वो आप यहाँ पे चेक कीजिए। यदि उसमें कोई भी त्रुटि है, यदि उसमें कोई भी मिसमैच है, आपको लगता है कि आपने कुछ इंफॉर्मेशन गलत भरी है, तो except basic details, name, father name, mother name, date of birth, gender के अलावा correspondence address, previous qualification detail, subject detail, study centre detail, ये सब आप एडिट कर सकते हैं। जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया, यदि आपको लगता है कि वो डॉक्यूमेंट गलत अपलोड हो गया है तो वो डॉक्यूमेंट भी आप दोबारा अपलोड कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद आप नेक्स्ट पे जब क्लिक करेंगे तो आपको रिव्यू पूरा फॉर्म करना है। फॉर्म रिव्यू करने के बाद आपको डॉक्यूमेंट्स इस तरह से दिखाई देंगे जो डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किए हैं। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना, रिव्यू करना, उन सब चीज़ों को कंप्लीटली वेरीफाई करना is the responsibility of the learner. आपकी जिम्मेवारी है कि आपने जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करी है, जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें वो सब करेक्ट हैं और क्लियरली स्कैंड इमेजेस दिखाई दे रही हैं। वो करने के बाद आप पेमेंट की तरफ मूव करेंगे। अब पेमेंट करने के लिए जो सब्जेक्ट आपने चूज किए उनके बेस पर, based on number of subjects, based on social category and based on your social information, socio economic information जो आपने दी है, उसके बेस पर फीस ऑटोमेटिकली सिस्टम कैलकुलेट करेगा और आपको registration fees plus online processing fees दिखा के टोटल फीस आपकी स्क्रीन पे प्रेजेंट करेगा। फीस की डिटेल के नीचे ही पेमेंट गेटवेज की ऑप्शंस हैं, जैसे bank of India, UBI, HDFC, ICICI, CSC wallet, इस तरह के बैंक के गेटवेज हमने स्क्रीन पर आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम पे आपको प्रोवाइड कराते हैं। आप इनमें से कोई भी पेमेंट गेटवे आप चूज कर सकते हैं। ये पेमेंट गेटवे सिर्फ एक इंटीग्रेटर है जो कि आपके बैंक से लिंक्ड नहीं है। ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास कोटक महिंद्रा बैंक का अकाउंट है और कोटक महिंद्रा का नाम इसमें लिस्ट में नहीं है इन पेमेंट गेटवेज में तो आप पेमेंट नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ पेमेंट गेटवेज हैं। आप ये पेमेंट गेटवे चूज करके जब आप नेक्स्ट स्क्रीन पे जाएंगे, जब सबमिट करेंगे, जब पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपसे नेक्स्ट स्क्रीन पे मांगा जाएगा चूज़ अ पेमेंट ऑप्शन। आप वहाँ पे card, debit card, credit card, किसी भी बैंक का recognised valid authenticated debit card, credit card आप चूज़ कर सकते हैं। आप ईएमआई ऑप्शन जो अपने बैंक के थ्रू करेंगे वो चूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा आप स्कैन एंड पे, आप क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा। जब आप अगर स्कैन एंड पे यूज़ करते हैं तो क्यूआर कोड जनरेट होगा और क्यूआर कोड के लिए आप पेमेंट कर सकते हैं। नेट बैंकिंग ऑप्शन अगर आप चूज़ करते हैं तो नेट बैंकिंग के लिए नेक्स्ट स्क्रीन पे वो आपसे पूछेगा कि आपका बैंक का डिटेल डालिए और फिर आप उसको नेट बैंकिंग के थ्रू पे कर सकते हैं। U P Is, Bhim U P I, Bharat U P I या और भी पेमेंट गेटवे, पेमेंट यूपीआईज जो हैं, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस जितने भी हैं वो सब हमारे पोर्टल के थ्रू इंटीग्रेटेड हैं। आप यूपीआई के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं, आप व्हाट्सएप पेमेंट के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं। जब आप ये चूज़ करेंगे, ये चूज़ करने के बाद NIOS से, NIOS के पोर्टल से control will be shifted to your bank. Control आपके बैंक के पेज पर शिफ्ट हो जाएगा, या आपने जो यूपीआई चूज़ किया है उस पर शिफ्ट हो जाएगा, या अगर आपने स्कैन एंड पे चूज़ किया है तो स्कैनर पे चला जाएगा। उसके बाद जब आप पेमेंट करेंगे आपका ओटीपी आएगा और वो ओटीपी डालने के बाद आपका अपने बैंक का जो ओटीपी है वहाँ पे वो ओटीपी डालना है। जो NIOS ने ओटीपी एडमिशन के टाइम पे जनरेट किया था उस ओटीपी का आपकी पेमेंट के ओटीपी से कोई लिंक नहीं है। यदि आप कंटिन्यू करते हैं तो आपका पेमेंट सक्सेसफुल होगा। यदि आप यहाँ से भी आपको लगता है कि अभी आपका कुछ डेटा में करेक्शन करना है तो आप यहाँ से पेमेंट कैंसिल करके और फिर वापस अपना रिव्यू फॉर्म पे जाके अपना एडमिशन फॉर्म दोबारा से ओपन कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। जैसे ही आपने पेमेंट किया, फर्स्ट डैशबोर्ड आपका क्रिएट हो गया था जब आपने mobile number and email address authenticate किया था रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करते टाइम। जैसे ही आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे mobile number and email address OTP से ऑथेंटिकेट किया तो आपका एक स्टूडेंट डैशबोर्ड क्रिएट हो गया और NIOS के पोर्टल के माध्यम से आपके रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस पे एक यूज़र नेम और पासवर्ड मेल चली जाती है। उसी ईमेल में आपको जो रजिस्ट्रेशन का credentials, user name and password दिया गया है, आप उससे वापस SDMIS portal पर आकर अपने डैशबोर्ड में लॉगिन कर सकते हैं। जब आप लॉगिन करेंगे तो आपका डैशबोर्ड इस तरह का दिखाई देगा, जहां पर आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म की डिटेल, आपकी पेमेंट की डिटेल, आपके डॉक्यूमेंट्स की डिटेल, और आपके रिजल्ट्स, आपके असाइनमेंट्स, आपके पर्सनल कॉन्टैक्ट प्रोग्राम्स, आपका स्टडी मटेरियल, आपका आई कार्ड, वो सभी चीज़ें, पूरी इंफॉर्मेशन इस डैशबोर्ड पर आपको मिलती है। तो ये dashboard is the single window for admission, registration, fee payment, supporting document management, exam management, result management, study material management, assignment management and mobile apps management. इसी एक डैशबोर्ड के माध्यम से आप अपना पूरा स्टूडेंट रिलेटेड एक्टिविटीज़ आप मैनेज कर पाएंगे। हमने स्टार्ट करते टाइम आपको बताया था कि अभी जो सेशन चल रहा है वो 15 मार्च को ख़त्म होगा। आने वाला सेशन जो कि 16 मार्च से शुरू होगा और 15 सितंबर तक चलेगा। तो 16 मार्च से 15 सितंबर के बीच में आप टेंथ ट्वेल्थ में जो भी एडमिशन लेंगे उनका फर्स्ट पब्लिक एग्ज़ाम अप्रैल मई के महीने में होगा। So the nearest session which is coming is stream 1 block 1, which will start from 16th March and the last date will be 15th September. The first public exam for the learners who are registering in stream 1 block 1 will be held in April, May next year. Thank you.